रोहन जी, एक और प्रश्न है, और वो ये है कि क्या आप TMC, क्योंकि अभी तक आप कहते थे ये BJP वाले खरीद खरीद के सरकार बनाते हैं, आपके सारे विधायक तो TMC में चले गए, और वो बन गई मुख्यवे पक्षी पार्टी, चुनाओं के पहले, अब क्या सभी आप विधायकों को बचाने ही पाते हैं, बाकी पार्टी यां, BJP खरीदती है, TMC खरीदती है, सब के सब खरीदते हैं, अरे भाई, आपके विधायकों के ये, आपके नेताओं की आइडियोलोजी है क्या, इतनी कमजोर आइडियोलोजी क्यों है, कि वो किसी भी तरफ जाने को त्यार रहते हैं? का काम है, और वही मैसेज, जब वेस्ट बंगाल में हम लोग बाई एलेक्शन में जीतते हैं, जहां पे TMC का स्ट्रॉंग ओल्ड है, ये जनता का मैसेज है, हम तो इमानदारी से हमारे मुद्दे जनता के साथ लेके चले, बारत जोडों में लेके निकले, और वही उसका मै का का एक्जांपल बात बार अंजना जी इसलिए दे रहा हूं, क्योंकि हम जानते हैं, वहां से सियासी उठापटक जिस प्रकार से हो रही है, ये बीजेपी के लिए बहुत बड़ा अलाम साबित होने वाला है, जो दोनों सीट पे उनका परिणाम आया, एक में ही लोग वहां पर भी जो सिच्वेशन का, जो उन्होंने मशिनेरी का दूरूपयोग किया है, हर सीट पे, छोटी सी, छोटी सीट पे, आप सोच नहीं सकते हैं, तो ये जो दिखता है बीजेपी का चेहरा, जो कमल, और नीचे का जो कीचड है, जीतने का रिजन वो कीचड है, जिस तुम कीचड उच्छा लोगे, उतना ही कमल खिलेगा, जल्दी से आप से कमेंट, क्योंकि दस ग्यारब पर लेफ्ट का सिमट जाना, अब तरिपूरा में, तीन सीटे वहां पर कॉंग्रस के आई हैं, तरिपूरा में, क्या वाम दलो की कहानी और किताब बंद हो गई है, त सोला सीट गारे थे, और साथ में 42% वोटशेर भी इंट हर भी गया है, औरहला कि कॉंगरस साथ यह संति हैं किया है, तो कांग्रस के तो वोटब ट्रांसफर नहीं हुए, हाला कि क्उंग्रस को थोड़ा सा मुद्क operation दिखाई दे रहे हैं, ज्रो त्यू थी से वहाँ पहू केरल ही बज़ गया है अब और कॉंग्रेस के साथ गडबंधन आगे कैसे होगा बाकी पार्टीज करेंगे नहीं करेंगे इसमें भी सवाल आएंगे तो मेरे हिसाब से कॉंग्रेस के साथ-साथ लेफ्ट का भी नौठिस से फिलाल तो पॉलिटिक्स में कहा नहीं जा सकते हैं आगे क्या होता है बट फिलाल तो पत्ता साफी नजर आ रहा है ठीक है